स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट की। इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है? इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है किसी भी देश के ग्रोथ के लिए। जहाँ जिस देश का जितना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, आप सब जानते हो, water management, transportation, telecommunication, industrial, commercial, power, petroleum, natural, housing और भी बहुत सारे सेगमेंट होते हैं। भारत बहुत हमेशा से इंफ्रास्ट्रक्चर में मात खाता आ रहा है। यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर में ज़्यादा वर्क नहीं हुआ है। Infra a strong positive relationship infrastructure में और इकोनॉमी में आपस में अच्छा खासा गहरा रिलेशन है। ये प्रोडक्टिविटी बढ़ाता है। इससे आप इंटरमीडिएट इनपुट के तौर पे काम कर सकते हो। जहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी अच्छी होगी वहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि प्रोडक्शन आसानी से होगा। डाइवर्सिफाइंग प्रोडक्शन, ये जो है एक चीज़ को दूसरी चीज़ से जोड़ता है। जितना अच्छा आपका रोड होगा उतना अच्छा वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन होगा, उतना ज़्यादा वहाँ पे लोग आएंगे, उतना ज़्यादा इंडस्ट्री सेटअप होगा। इन्वायरमेंट पे भी बहुत असर डालता है। जितना अच्छा आप सोलर से अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हो तो बहुत अच्छा एनवायरनमेंट रहेगा, कोल से करते हो तो नुकसान करेगा। हेल्थ एजुकेशन पे भी बहुत इम्पैक्ट डालता है, क्योंकि इसलिए हम लोग भागते हैं बड़े शहरों में, क्योंकि वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा रहता है कंपेयर टू स्मॉल सिटीज़ या विलेजेस या टाउन। वर्क एफिशिएंसी पे भी, जैसे मेट्रोज हैं, वहाँ पे आप आराम से मेट्रो में बैठ जाओ, वहाँ पे आप प्रोडक्टिविटी कर सकते हो, आपको आने जाने में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, तो उससे एफिशिएंसी बढ़ती है आपकी। रिडक्शन ऑफ पॉवर्टी, ऑब्वियस बात है, पॉवर्टी को रिड्यूस करता है। इसके कुछ कंपोनेंट हैं, transport, IT, health, power, education और हाउसिंग। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं। ट्रांसपोर्ट में रेलवे ट्रांसपोर्ट है, आप जानते हैं भारत में बहुत बड़ा है, रोड ट्रांसपोर्ट है। इसके अलावा वाटर ट्रांसपोर्ट है। वाटर ट्रांसपोर्ट है बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है क्योंकि इसमें जो है ये नेचर के द्वारा दिए जाते हैं तो उसमें उतनी कॉस्ट नहीं आती है। नदियाँ पहले से बनाई हुई हैं। इसके अलावा रोड वगैरह भी कंस्ट्रक्ट करने में काफ़ी पैसे खर्च होते हैं। इसके अलावा एयर ट्रांसपोर्ट भी है जो उन्होंने यहाँ बताया नहीं है। पावर, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी और पावर का बहुत बड़ा रोल रहता है किसी भी देश के इंफ्रास्ट्रक्चर पे। पहले जो था हमारा फोसिल फ्यूल्स था, जैसे कि बहुत साल पहले वो ज़मीन के नीचे जो दबा हुआ चीज़ था, फिर उसके बाद कोल आया, कोल से बहुत नुकसान हुआ हमारी, बहुत उसके धुएं से नुकसान पहुंचा। फिर ऑयल एंड गैस हुआ, सीएनजी आया, रिन्यूएबल, ये लेकिन ये चीज़ें एक स्थिर है, मतलब ये चीज़ें लिमिटेड हैं, कभी ना कभी ये ख़त्म होंगी ही होंगी। कुछ ऐसी एनर्जी हैं जो अनलिमिटेड है, जैसे कि सोलर है, आप कभी सूरज ख़त्म नहीं होगा जब तक सूरज है, जब तक पृथ्वी है तो सूरज है। हाई हाइडल एनर्जी होती है जो वाटर से बनाई जाती है। हाइड्रो ये भी वाटर और विंड के कॉम्बिनेशन से बनाई जाती है। विंड हो गया हमारा, बायोमास हो गया। बायोमास जो है हमारा एग्रीकल्चर क्रॉप वगैरह जो है, वेस्ट ऑफ एनिमल्स, जेट्रोफा से आपने देखा था बहुत लोगों ने तेल बनाया था। न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में आप जानते हो हाइड्रोजन से बनती है। फिर बात करते हैं IT industries की। IT industries का भारत में बहुत बड़ा रोल है। टीसीएस हो गया हमारा, एचसीएल हो गया, बहुत सारी कंपनीज जो हैं। जितना ज़्यादा आप IT देखिए, आप कोरोना के बाद से कितना ज़्यादा हम गूगल मैप हो, गूगल मीट हो गया हमारा, जूम हो गया, तभी हम आसानी से मैं अपने मोबाइल से आपको भेज सकता हूँ, व्हाट्सअप से भेज सकता हूँ। तो ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं किसी भी देश के विकास के लिए। फिर बात आती है एजुकेशन की। एजुकेशन बहुत ही इम्पैक्टफुल रोल रखता है infrastructure पे कि आपके एजुकेशन, एजुकेशन में आपने लर्निंग क्या करी। आपने लर्निंग एक प्रोसेस होता है सीखने का, समझने का, और ये खाली स्कूल की टेक्स्ट बुक्स में ही रिस्ट्रिक्टेड नहीं होना चाहिए, ये हमारा खुल के होना चाहिए, एक्सचेंज होने चाहिए हमारे व्यूज़, जैसे कि आई I T हो गया, I I S C, I M, I N I T या एम्स हो गया, बिट्स हो गया, पिलानी हो गया। ऑनलाइन एजुकेशन इन इंडिया का भी बहुत चलन चल रहा है इस समय। नॉन फॉर्मल भी होता है हमारा, और डिस्टेंट एजुकेशन भी होता है जो आप डिस्टेंस एजुकेशन से कर सकते हो। तो एजुकेशन का भी बहुत बड़ा रोल रहता है। लोग हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जाते हैं, लोग ऑल ओवर यूनिवर्सिटी जाते हैं, या I am से पढ़ना चाहते हैं। उसके बाद बारी आती है हेल्थ की। आप देख रहे हो कोरोना ने पूरा हेल्थ डिपार्टमेंट हिला के रख दिया, और जिस देश का हेल्थ डिपार्टमेंट ज़्यादा अच्छा था, यूएस का, आप देखिए कितनी जल्दी उन्होंने कोरोना पे रोक लगा दी, जबकि यहाँ पे कितना अभी भी भ्रष्टाचार है, कितना आ, उसमें वो चीज़ देख रहे हैं, हॉस्पिटल्स उतने अच्छे नहीं है, लोग इतने अच्छे नहीं है, काला बाजारी बहुत है। तो हाउस हॉस्पिटल्स का भी अगर जितनी जल्दी हो सके, जितनी जल्दी अगर हॉस्पिटल्स योगदान देते। इसके अलावा होम्योपैथी, एलोपैथी, योगा, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं जिसको आप कंबाइंड, अगर हम शुरू से योगा करते हैं बचपन से, तो हमारी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग रहती है कि हमें कोई भी बीमारी या कोई भी वायरस पकड़ ही नहीं सकता है। रेस्पिरेटरी के लिए हम करते हैं, अगर हम प्राणायाम करते हैं, अगर हम मेडिटेशन करते हैं, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। उसके बाद बात आ जाती है हाउसिंग की, कि हाउसिंग क्या, कैसे हाउस अवेलेबल है यहाँ पे, क्या वो कंफर्टेबल हैं, कैसे कैसे हाउसिंग है। भारत में तो तब भी हाउसिंग फैसिलिटी उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत है। इसके अलावा हाउसिंग के लिए बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं जिसमें आपको ग्रांट मिलती है, आप जो है एल आई सी से ले सकते हैं, आप ये देख सकते हैं इतनी सारी चीज़ें। तो ये पूरा जो है हमारा infrastructure है और ये हमारा आज के लिए सफिशिएंट है। और इसी के बाद फिर अनएम्प्लॉयमेंट के बारे बारे बात करेंगे और हम अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करने के बाद हमारी यूनिट ख़त्म हो जाएगी।